कि नमस्कार साथियों मून मिशन की सफलता चंद्रयाम तीन हबारात तिरंगा फैरा रहा है शीवशक्ति पॉइंट नई प्रिणा का केंद्र बना है तिरंगा पॉइंट हमें गर्व से भर रहा है पूरे विश्व में जब इस प्रकार की उप्लब्दी होती है तो उसको आधुनिक्ता से विज्ञान से टक्लोलोजी से जोड़ करके देखा जाता है और जब यह सामर्त विश्व के सामने आता है तो भारत के लिए अनेक संभावना अनेक आउसर हमारे दरवाजे पर आकर के खड़े हो जाते हैं जी ट्वेंटी की अभूत्पुर्व सफलता साट से अधीक स्थानों पर विश्व भर के नेताओं का स्वागत मन्थन और ट्रू स्पिरिट में फेडरल स्ट्रक्चर का एक जीवन्त अनुभव भारत की विवितिता भारत की विशेस्ता जी ट्वेंटी अपने आप में हमारी विवितिता का सेलिवरेशन बन गया और जी ट्वेंटी में भारत इस बात के लिए हमेशा गर्व करेगा कि ग्लोबल साउट की हम आवाज बनें आफ्रिकन उनियन को स्थाई सदस्यता और G20 में सर्वसम्मति से डिकलेरेशन ये संगरी बाते भारत के उजवल भविश्य के संकेत दे रही है कल यशो भूमी एक इंट्रनेस्टनल कन्वेंशन सेंटर राश को समर्पित हुआ कल विश्वकर्मा जैंती थी देश के विश्वकर्मा समुदाय को जो परंप्रागत पारिवारिक हुनर है उसको ट्रेनिंग आधुनिक टूल आर्थिक प्रबंदर और नए सिरे से ये विश्वकर्मा समर्थ भारत की विकास यात्राओं को आगे बढ़ाने में कैसे अपनी भूमी का आदा करें ऐसे अनेक एक के बाद एक भारत के गवरों को बढ़ाने वाले एक प्रकार चे उत्सव का माहोल उत्सा का माहोल उमंग का माहोल और सारे देश में एक नया आत्मविश्वास हम सब अनुभव कर रहे हैं उसी समय संसर्थ का ये सत्र इस पार्ष्व भूमी में संसर्थ का इस सत्र ये सही है कि ये सत्र छोटा है लेकिन समय के हिसाब से ये बहुत बड़ा है आईतिहासिक निर्णों का एक सत्र है ये सत्र की एक विसेता ये तो है कि आप 75 साल की यात्रा अम नए मुकाम से आरंब हो रही है जिस मुकाम पर 75 साल की यात्रा की वो अत्यंत प्रेरक पल और आप नए स्थान पर उस यात्रा को आगे भढ़ाते समय नए संकल्प नए उर्जा नए आविश्वास और समय सिवा में 2047 में इस देश को डेवलप कंट्री बना करके रहना है इसके लिए आने वाले जितने भी दिने होने वाले वो इस नए संसद्वोन में होने वाले और इसलिए अनेक प्रकार से महत्वपूर्ण ये सत्र है मैं सभी आदनिय संसदों से अग्रह करता हूँ इस छोटा सत्र है जादा से जादा समय उनका मिले उमंग और उत्सा के वातावार में मिले रोने धोने के लिए बहुत समय होता है करते रहिए जिवन में कुछ पल ऐसे भी होते हैं जो उमंग से भर देते हैं विश्वास से भर देते हैं मैं छोटे सत्र को उस रूप में देखता हूँ नाशा करता हूँ कि पुरानी बुराईयों को जोड़ करके उत्तम से उत्तम अच्छाईयों को साथ ले करके हम नए सदन में प्रवेश करेंगे और नए सदन में अच्छाईयों की मुल्य बुर्द्धी करने में कोई कमी नहीं रखेंगे ये प्रण सभी साउसद हम ले करके चलें इसका ये महत्वपुन पल्व है कल गनेश श्यतुर्धी का पावन पर्व है गनेश जी विग्न हर्ता देवता माने जाते है अब भारत की विकांस यात्रा में कोई विग्न नहीं रहेगा निर्विग्न रुप से सारे सपने सारे संकल्प भारत परिप्रून करेगा और इसलिए गनेश चतुर्धी के दिन ये नवप्रस्थान नए भारत के सारे सपनों को चरितार्थ करने वाना बनेगा इसलिए भी इस चत्र सत्र छोटा है लेकिन बहुत मुल्यवान है बहुत बहुत धन्यवाद